हेलो गाइस, लास्ट एपिसोड के स्टार्ट से पहले जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ वो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और यहीं से हम अपनी लास्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं, जिसके स्टार्टिंग में हमें वैंग दिखाई जाती है जो सबको रेंचो और वैवन की वीडियो दिखा रही होती है। रेंचो वैवन के साथ आया होता है क्योंकि वैवन एयरपोर्ट पर लियांगशी से मिलने के लिए आई होती है। वहाँ पर लियांगशी मिलने के लिए आती है तो रेंचो कहता है कि तुम जाकर उसे गुड बाय कह लो, मैं यहीं पर तुम्हारा वेट कर रहा हूँ। वैवन जाकर लियांगशी से बात वगैरह करने लगती है और थैंक्स भी कह रही होती है कि अगर तुम मुझे याद ना करवाती कि मैंने कभी भी किसी को लव कन्फेस नहीं किया तो आज रेंचो मेरे पास ना होता। इतने में वहाँ पर जाओशन भी आ जाता है। जाओशन जब लियांगशी से बात कर रहा होता है तो पीछे बैठे रेंचो को जेलस फील होने लगता है। वो भी वैवन के पास आ जाता है। वैवन कहती है कि तुमने तो कहा था कि मैं बात कर लूँ और तुम मेरा वेट कर रहे हो, तो वो कहता है कि तुम्हारी जो फ्रेंड है वो मेरी भी तो फ्रेंड हुई ना, तो मैं भी यहाँ पर गुड बाय कहने के लिए आया हूँ। जाओशन उन दोनों को ऐसे खुश देखकर कहने लगता है कि अच्छी बात है तुम दोनों खुश हो, काश मैं भी ऐसे खुश होता, मैं काफी इमेच्योर हो गया था। लैंगशी कहने लगती है कि वो हमारा पास्ट था, अब हमें अपने पास्ट के बारे में बात नहीं करनी चाहिए, तुम तो कभी भी बुरे नहीं थे, तुम तो बहुत अच्छे हो। वैवन उन दोनों को जब ऐसे देखते हैं तो लैंगशी से मिलने के बाद वहाँ से चली जाती है। रेंचो और वैवन जब एयरपोर्ट के बाहर खड़े होते हैं तो वैवन कहने लगती है कि तुम यहाँ से जा रहे हो ना, तो मैं तुम्हें फेवर पार्टी देना चाहती हूँ, तुम जब वापस आओगे तो मैं तुम्हें वेलकम पार्टी दूंगी, क्या तुम नेक्स्ट वीक फ्री हो? रेंचो आगे से कहने लगता है कि हाँ ठीक है, मैं फ्री ही हूँ। रेंचो किसी को मैसेज करने लगता है कि प्लान चेंज हो चुका है और शॉ दिखाई जाती है जो वैवन से बेकरी के बाहर मिलने आई होती है और वो कुछ बच्चों के साथ मीटिंग में होती है। तब भी शॉ का फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहाँ पर रेंचो और फैंगी उसे कहते हैं कि तुमने स्पाई बनना है। शॉ तो उस टाइम पे कह रही होती है कि नहीं मैं कैसे कर सकती हूँ, मैं कभी भी वैवन से झूठ नहीं बोलती। वो कहने लगते हैं कि तुम्हें ये करना होगा, वैवन हमें सरप्राइज देना चाहती है और हमने उसको ही सरप्राइज दे देना है। प्रेजेंट में शाओ वैवन से अंदर मिलने के लिए जाती है। वैवन शाओ को देखकर बाकी सबको वहाँ से भेज देती है। फिर शाओ से बात कर ही रही होती है तो कहने लगती है कि मैं रेंचो को फेयरवेल पार्टी देना चाहती हूँ। तभी शाओ उसको आइडियाज वगैरह देने लगती है और खुश भी साथ हो रही होती है ताकि उसे बिल्कुल भी कुछ फील ना हो। वो उसे एक जगह का बताते हैं कि इस जगह की तुम बुकिंग करवा लो, यहाँ पर हम ट्रेडिशनल ड्रेस पहनेंगे। मैं बुकिंग करने ही वाली होती है तो पता लगता है कि वहाँ के पैसे बहुत ज्यादा हैं। मैम कहते हैं कि नहीं ये नहीं मैं कर सकती। शाओ कहने लगती है कि मुझे वहाँ के फ्री टिकट्स मिले हुए हैं। मैम तो ये सुनने के बाद खुश हो जाती है, कहती है कि तुम तो मेरे लिए एक एंजल ही बन चुकी हो। दूसरी तरफ वैंग जो शिपाई के साथ शॉपिंग कर रही होती है पर शॉपिंग करते हुए थक जाती है। तभी वो शिपाई को कहती है कि मेरे पाँव में दर्द हो रहा है तो तुम मुझे अपनी ट्रॉली में बिठा लो या तो तुम मुझे अपनी बैग पर उठा लो। शिपाई उसे ट्रॉली में बिठाने से मना कर देता है और कहता है कि अच्छा तुम इतनी थकी हुई हो ना, मेरी बैग पर आ जाओ। वैवन तो खुश हो जाती है और साथ में उसकी बैग पर भी चढ़ जाती है। और आज का वो फेवर का दिन आ चुका था जहाँ वैवन शाओ के साथ टैक्सी लेकर उस जगह पर जा रही होती है और दूसरी तरफ बाकी सब लोग वहाँ की पहले से तैयारियां वगैरह कर रहे होते हैं। वैवन और शाओ दोनों ही उस प्लेस पर पहुंच जाती हैं। तभी जब वो वहाँ पहुँचते हैं तो रेंचू डोर से एंट्री मारता है।
वैन तो उसे ऐसे देखकर खुश हो जाती है और रेंचो उसके पास आकर कहने लगता है कि मैंने तुम्हें काफी वेट करवा दिया ना, अब इसमें से ड्रेस पिक कर लो और साथ में तुम्हें स्क्रिप्ट भी दे दी है। और रेंचो शाओ को ब्लू वाला सिलेक्ट करने को कहता है। शाओ जल्दी से ब्लू वाले वाली साइड को पकड़ लेती है और वैन फिर रेड वाली साइड को पकड़ लेती है। और रेंचो कहने लगता है कि आज के दिन के लिए तो मेरी ब्राइड बनोगी और मैं तुम्हारा ग्रूम होऊंगा। और फिर वैन वैन वही ट्रेडिशनल ड्रेस पहनकर आ जाती है। सब तो उसको देखते ही रह जाते हैं क्योंकि वो उस ड्रेस में बहुत प्यारी लग रही होती है। और वैन वैन रेंचो के पास आ जाती है और सब अपने अपने करेक्टर्स बताने लगते हैं कि हम इस स्टोरी में क्या रोल प्ले कर रहे हैं और सब अपनी स्टोरी के हिसाब से काम करने लगते हैं। और वैंग जो शिपाई की डॉटर बनी हुई थी अपने डैड के पास आकर कहने लगती है कि डैड ये तो बताएं आपकी डॉटर कैसी लग रही है। और वैंग कहने लगती है कि बताएं ना आपकी डॉटर कैसी लग रही है। यहीं से दूसरी तरफ वैन वैन और रेंचो दिखाए जाते हैं जो दोनों इकट्ठे खड़े होकर बातें कर रहे होते हैं कि यहाँ पर मुजरिम कौन होगा। फिर वैन वैन उसको खाने के लिए एक जगह पर ले आती है जहाँ पर कप केक पड़े होते हैं। वैन वैन भी उसके साथ बैठकर खाने लगती है। तब भी रेंचो उठकर कहने लगता है कि क्लूज तो चाहिए नहीं और तुम यहाँ पर कप केक खिलाने के लिए मुझे भी अपने साथ ले आई हो, मतलब तुम यही चाहती हो ना कि तुम्हारी मुझसे शादी ना हो। वैन कहने लगती है कि नहीं नहीं मैं क्यों ऐसा चाहूंगी। रेंचो कहता है कि अच्छा मतलब तुम मुझसे शादी करना चाहती हो। वैन कोई आंच देती इससे पहले ही रेंचो उसके लिप्स पर लगी क्रीम को टेस्ट करने लगता है। पर इतने में वहाँ पर यूयांग आ जाता है। वो दोनों यूयांग को देखकर पीछे हट जाते हैं और वैन तो वहाँ से वैसे ही भाग जाती है। वैन अब अपनी क्लू ढूंढने पर लगी होती है, तभी उसको वहाँ पड़ा क्राउन मिल जाता है। उस क्राउन को पकड़ के वो एक जगह पर जाके रख देती है। वो कहने लगती है कि मैंने अपना मिशन कर लिया है। तो वो आगे से कहते हैं कि अब तुम हमारा वहाँ पर वेट करो। तो वह कहती है कि क्या और कोई मिशन नहीं है, क्या चोर का पता लग गया? वह वहाँ पर नहीं रुकती, वहाँ से चली जाती है। तभी वहाँ पर यूयांग आता है। यूयांग उस जगह को देखकर कहने लगता है कि मैं थोड़ा टाइम के लिए यहाँ पर रेस्ट कर लेता हूँ। यही सोचकर वो अंदर रेस्ट करने के लिए चला जाता है और साथ में अपने ऊपर एक रेड कलर का कपड़ा भी ले लेता है। तभी वहाँ पर वो चारों भी आ जाते हैं। उसको पड़ा देखकर कहने लगते हैं कि इसके अंदर जरूर वैन होगी। शाओ जब अंदर की तरफ देखती है तो उसने फेस पर रेड कपड़ा लिया होता है, वो वैन को ही समझती है। ये देखकर वो चारों उसको उठाकर लेकर जाने लगते हैं। अंदर बैठा यूयांग सोचने लगते हैं कि ये कोई हिडन मिशन होगा जो ये सब करने के लिए जा रहे हैं। और जब वो वहाँ से चले जाते हैं तो वैन वैन बाद में आती है, उस जगह को देखती है और कहती है कि वो यहाँ से कहाँ चले गए। इधर वो चारों अपने मजे में बैठे होते हैं। तभी रेंचू वैन के पास रूम में जाता है, ज्यादा रोमांटिक बातें कर रहा होता है। जैसे ही उस कपड़े को ऊपर करता है तो पता लगता है कि इसमें तो यूयांग है। ये देखकर तो वह वैसे ही डर जाता है। और फिर दूसरी तरफ वैन वैन दिखाई जाती है जो बाकी सबको ढूंढ रही होती है। तभी रेंचो भी वहाँ पर आकर वैन वैन को देख लेता है और उसको अपनी तरफ बुलाता है और कहता है कि स्टोरी में देखो आगे क्या करना था।
वैन स्टोरी को पढ़ने लगती है तो पता लगता है कि अब मुझे बेडरूम में जाना था। ये देखकर वो जल्दी से अपने साथ रेंचो को भी अंदर ले जाती है और वहाँ जाके खुद ही अपने पर रेड दुपट्टा लेकर भी बैठ जाती है। रेंचो उसके ऊपर से दुपट्टा हटाता है और इससे पहले रेंचो रोमांटिक होता है। वैन वहाँ से उठकर पानी पीने के लिए चली जाती है, पर वो असल में ही स्पिरिट होता है। ये देखकर जल्दी से रेंचो उसको पानी देने लगता है और वैन वैन तो एक कप पीने के बाद ही फुल ड्रंक हो जाती है और कहने लगती है कि इस बार मैं तुम्हारे कपड़ों को नहीं फाड़ूंगी। रेंचो उसकी ये बात सुनने के बाद हंसने लगता है और कहने लगता है कि अब ये मत कहना कि तुम एक कप पीने के बाद ही ड्रंक हो चुकी हो। वैन उसको अपनी तरफ खींच लेती है और कहने लगती है कि हमारा नेक्स्ट मिशन क्या है। ये कहकर उसकी तरफ देखकर हंसते हुए उसको बेड पर ही लिटा लेती है। उसके काफी ज्यादा क्लोज होती है तो रेंचो उससे शर्मा रहा होता है और अपना जब दूसरी साइड पे फेस करता है तो वैन कहती है कि अब क्या टॉपर बच्चे भी शर्माने लगे हैं। रेंचो को ये बात सुनकर उस पर शक हो जाता है, कहने लगता है कि तुम ड्रंक नहीं हो ना। वैन तो ये सुनने के बाद फुल शॉक और रेंचो को समझ आ चुका था कि ये सिर्फ नाटक कर रही है। रेंचो फौरन से वैन को लिटा लेता है और कहने लगता है कि क्या तुम इसका ट्यूटोरियल लेना चाहती हो। ये कहते हुए उसे किस करने लगता है और जब दोनों सुबह में उठते हैं तो वैन रेंचो को देखकर शर्मा रही होती है। तभी रेंचो कहता है कि मेरे पास तुम्हारे लिए एक गिफ्ट है, उसे रिंग देने लगता है और वैन कहने लगती है कि क्या ये भी एक स्टोरी का पार्ट है। रेंचो कहता है कि नहीं, ये तो मैं तुम्हारे लिए खुद लेकर आया हूँ और ये रिंग मैं तुम्हें इसलिए दे रहा हूँ ताकि तुम हमेशा मेरे साथ रहो। साथ में उसे रिंग भी पहनाता है। इतने में वैन के पेट में दर्द होना शुरू हो जाता है और शिपाई जब चेक करता है तो वो दर्द अपेंडिक्स की होती है। कहने लगता है कि अब इसका ऑपरेशन होने की जरूरत है। वो जल्दी से उसको हॉस्पिटल में ले जाते हैं। मैं जब ऑपरेशन थिएटर में जाने लगती है तो उसको अभी भी अपने मोबाइल की पड़ी होती है, कह रही होती है कि मेरा मोबाइल कहाँ है, मुझे वो चाहिए। कि सब तो उसकी ये बात सुनकर हंसने लगते हैं। और फिर हमें वन मंथ बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर रेंचो वैमन का वेट कर रहा होता है और वैमन भागते हुए आ रही होती है। तो रेंचो कहता है कि तुम्हें इतना भागना नहीं चाहिए, अगर तुम्हारे स्टिचेस ओपन हो जाते तो वैमन कहते है कि मैं बिल्कुल ठीक हो चुकी हूँ, ऑपरेशन को तो देखो एक मंथ भी हो चुका है। और फिर वो दोनों ही एक्वेरियम चले जाते हैं। वहाँ पर जाकर वो दोनों काफी ज्यादा एंजॉय करते हैं। तभी वहाँ पर वो एक जगह पे बैठकर अपनी डेट करने लगते हैं। मैं मैं कहती है कि ये कितनी अच्छी जगह है। तो रेंचो कहता है कि हाँ, यू यांग के बगैर तो ये बहुत अच्छी जगह है। तभी रेंचो वैमन के अंगूठे से एक स्टैंप लगवाता है और खुद भी उसी जगह पर स्टैंप लगवाता है और खार शेप बन जाता है। मैम ये देखकर स्माइल देते हुए कहने लगती है कि तुमने ये सब कहाँ से सीख लिया है। रेंचो उसकी तरफ वो पेज देते हुए कहता है कि इसको ओपन करके देखो। और जब वैमन उसको ओपन करती है तो वो वही वाला एग्रीमेंट होता है जो उन्होंने एक टाइम पर किया था जब उनके बारे में लोग बातें बना रहे थे। तो मैम ये देखकर कहने लगती है कि अब इसका ये नेम अच्छा नहीं लग रहा, उसको कट करके एक न्यू नेम देती है और वो नेम लव डेवलपिंग प्लान होता है। रेंचो की तरफ हाथ बढ़ाते हुए कहती है कि हैप्पी कॉपरेशन बॉयफ्रेंड। जो भी आगे से हैंडशेक करते हुए कहता है कि हैप्पी कॉपरेशन गर्लफ्रेंड। और फिर दोनों एक दूसरे से किस करने लगते हैं और यहीं पर हमारी एपिसोड खत्म होने ही वाली होती है। पर यहाँ पर यू यांग की एंट्री हो जाती है, वो दोबारा से वही वाली टिकट्स लेकर आ जाता है और यहीं पर हमारे ड्रामे की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। आप लोगों ने comment बॉक्स में बताना है कि आप लोग को ये एंडिंग कैसी लगी।
अगर नहीं अच्छी लगी तो आप लोग कैसी एंडिंग चाहते थे वो भी ज़रूर बताना। And thanks for watching. Video को लाइक भी करना।